आज हम देखेंगे निर्देशांक पद्धति का परिचय और रैखिक आलेख से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। दर्शाई गई आकृतियों के शीर्षों के निर्देशांक यानी कोऑर्डिनेट्स ज्ञात कीजिए। दर्शाए गए आलेख में दो आकृतियाँ दर्शाई गई हैं, चतुर्भुज LMNO और त्रिभुज PQR। चलिए चतुर्भुज LMNO के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात करें। हम देखते हैं कि शीर्ष L का x निर्देशांक 2 तथा y निर्देशांक 4 है, इसलिए शीर्ष L के निर्देशांक 2 4 है। इसी तरह हम देखते हैं कि शीर्ष M का x निर्देशांक शून्य तथा y निर्देशांक 2 है, इसलिए शीर्ष M के निर्देशांक शून्य दो है। शीर्ष N का x निर्देशांक 2 तथा y निर्देशांक शून्य है, इसलिए शीर्ष N के निर्देशांक दो शून्य है। इसी तरह शीर्ष O के निर्देशांक है चार दो। हम कह सकते हैं कि चतुर्भुज LMNO के शीर्षों के निर्देशांक दो चार, शून्य दो, दो शून्य और चार दो है। अब आप स्वयं त्रिभुज PQR के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अगला उदाहरण, निमरत प्रतिदिन अपनी साइकिल से स्कूल जाती है। किसी दिन उसे स्कूल पहुँचने के लिए 25 मिनट लगते हैं, जिसका विवरण दर्शाई गई सारणी में दिया गया है। उपयुक्त पैमाना लेकर दी हुई सूचना को रेखा आलेख यानी Line Graph के रूप में निरूपित कीजिए। क्या यह आलेख रैखिक आलेख यानी Linear graph है? एक रेखा आलेख ऐसे आंकड़े प्रस्तुत करता है जो समय के साथ-साथ लगातार बदलते हैं। रेखा आलेख में आंकड़े बिंदुओं द्वारा प्रदर्शित किए जाते हैं। सभी बिंदु रेखाखंडों द्वारा जोड़े जाते हैं। यदि सभी रेखाखंड एक ही रेखा के भाग हो तो हम कह सकते हैं कि वह एक रैखिक आलेख है। चलिए दर्शाई गई सूचना के आधार पर रेखा आलेख खींचें। कागज पर दो परस्पर लंब रेखाएँ खींचें। क्षैतिज रेखा x अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा y अक्ष है। हम x अक्ष पर एक इकाई बराबर पांच मिनट पैमाना लेकर मिनट में समय दर्शाएँगे। इसी प्रकार हम एक इकाई बराबर शून्य दशमलव पाँच किलोमीटर पैमाना लेकर y अक्ष पर दूरी दर्शाएँगे। अब हम विभिन्न स्थितियों के लिए बिंदु आलेखित करेंगे। पांच मिनट में शून्य दशमलव पाँच किलोमीटर तक की दूरी तय की गई है। हम निर्देशांक पाँच शून्य दशमलव पाँच पर बिंदु P अंकित करेंगे, जो इस स्थिति को आलेख पर निरूपित करेगा।
आलेख पर इसे दर्शाने के लिए हमें मूल बिंदु से एक इकाई दाईं ओर चलना होगा, फिर एक इकाई ऊपर की ओर चलेंगे। इससे हम बिंदु P के स्थान पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार यहाँ अन्य बिंदुओं के निर्देशांक इस प्रकार लिए जा सकते हैं। वीडियो रोककर सोचिए इनका स्थान कहाँ होगा। चलिए हम बताते हैं। इन्हें हम इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं। अब हम सभी बिंदुओं को क्रम के अनुसार रेखाखंडों से जोड़ेंगे। हमने समय के अनुसार तय की गई दूरी को रेखा आलेख के रूप में प्रदर्शित किया है। निर्मित रेखा आलेख के सभी रेखाखंड एक ही रेखा के भाग हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि प्राप्त आलेख एक रैखिक आलेख है। आज हमने देखे निर्देशांक पद्धति का परिचय और रैखिक आलेख से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ और उदाहरण देखेंगे।